हमेशा एक बात बूली जाती है नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर किसी की भी ना आखरी ना नहीं होती है पिछली बार की तरह इस बार भी हमने इस बात को सीखने का आज हमको मौका मिल रहा है कि एक अनवब लेने के बाद में अमरपाल पटेल जी ने जो इस तरह शुरू किया था दोजार तीन सपना सफर पांच साल जंग के काम किया साइकिल से इनोट प्रक से बस से सब जगे से स्टगल करके काम किया लेकिन सफलता नहीं मेली और जब अनवब खराब होता है तो अनवब एक टॉर्च की तरह काम करता है आगे की तरफ हमको वही लाइट दिखाई देती विश्वास की तो बात थी इसलिए अपलाइं से दुवारा मिलने को त्यार नहीं थे विश्वास की बात थी दिमाग में बैठ चुका था कि पांस साल काम करके बरवाद हो गया कुछ खास हो नहीं पाया टाइम विस्ट हो गया और फानली फिर यह हो गया कंपनी के तो करने नहीं है आप तो कुछ और करना विश्वास की बात तो थी और जिस दिन वह विश्वास वापस आया प्रोड़क की वजह से कि मदर को जो प्रॉब्लम थी एक हफ़ते ऐलोपेतिक छोड़ने के बाब जूद भी विस्टीज के प्रोड़क में चमतकार किया विश्वास जैस करते हैं जिनको हम प्लान दिखाते है और उनका रेक्शन शुरुभात में हमारे साथ अशा होता है और हम क्या करते हैं बहुत जब्यों हो जाते हैं यानी कि उन अनवावों को अपने उपर शामिल कर लेते हैं आ और हम भी आज 새 आँने ही आधा कर नहीं तो अही Amreto कि किया आज अगर वो मना कर रहा है तो आपको मना नहीं कर रहा है वो अपने पुराने अनभव के कारण उसको वह चीज नजर आ रही है इसलिए वह मना कर रहा है और जिस दन आपने उसके यह experience बदलने में मदद करती दो तरीके से हमारे product भी वो काम करते हैं और हमारे event भी वो काम करते हैं कि बहुत बार हमारे parents कितने सारी उलजुनों होते हैं वह अपने आप अपने कितने परशान होते हैं और वह अपने थी करते हैं कि वह अपने तकलीवें आप तक भी जाहर ना होने दे हाँ एक हमें दिखता लिए नहीं कर पा रहे और कई बार ऐसी सोच हमारे रिस्तों पर फरख डालती है, असर डालती है, हो सकता है शायद वो इस सिच्टूशन से गुजर रहे हो, हमें शायद उसका एसास ना हो, क्योंकि वो अपनी तरफ से तो कोशिश करते ही हमारे लिए बैस करने की, लेकिन कई बार हमारे हिसाब से वो नहीं हो रहा होता, जो हमारी इच्छा में होता है, ऐसा अमर ने बताया कि इनका भी फ्रस्चेट होना गलत थोड़ी था, 2000 पिछले कई साल से इलावाद के अंदर फानेशल क्राइस यह भी जहल रहे थे, इनका भी एक समाज था, दोस्त थे, तो वो साइकलोजी वहां भी थी, और आतर बत्पंदर सुनता हुआ हूं, अमर, और मैं आपकी बास से कोर्लेट कर पा रहा हूं इस बात को, कि दुनिया यह कहती है कि जब आपके उपर फनेंशल करंच आता है, जब क्राइसिस आती है, जब परशानी आती है, तो अपने लोग भी दूर हो जाते हैं, इसलिए न परशानी और ज़्यादा बड़ी हुई नसूस होती है हमको, और ये मैं बिल्कुल समझ सकता हूं कि उस समय की मनोश्तिती क्या होगी, उस समय की मनोवर्ती क्या होगी, आपकी भी और आपकी पैमिली की, मलब इस और सबकी मदद करें, मैं बच्पन से एक लाइन सुनता आ था, मुझे लगता है, शायद वो लाइन आज आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आएगी सारे लोगों को, कि मैंने भी अपने मुझरबर से एक लाइन सुनी है, कि बुरे वक्त में आपकी अपनी बुद्धी और आपकी अपने अनुभव, आपके शरीद की ताकत और आ जब आप समय रहते, उसकी तयारियां नहीं करते, आप समय रहते, पहले से प्लानिंग नहीं करते, अपनी लाइफ की प्लानिंग नहीं करते, कि आज मेरी उमर ये है, जो मैंने शुरुबात में कहा, और जब मेरा परिवार अभी छोटा सा है, हम लोग ये तयारियां नहीं हूँ या जिस प्रोफेशन के अंदर मैं आज हूँ क्या मुझे वो उस समय मेरा प्रोफेशन मेरा करन प्रोफेशन क्या मुझे उस समय उतनी ग्रोथ दे पाएगा और अगर नहीं देगा तो फिर इस तरह की क्राइसिज हमें जहिलनी पड़ती है इसका सीधा सा कारण है कि हम हमें रहते हैं अगर शायद पापाने प्लानिंग करी होती या उस समय उनके पास कोई होती होती या उस समय नौकरी पर करने की जगए वो कुछ और भी काम कर रहे होते तो शायद फनेंशली जो चैलेंजिस करने पड़ रहे थे बाद में उन नहीं होते दोस्तों आज यह और में हमको जरूवत नहीं है कि हमारे पास भी एक दूसरी सोर्स अफ इंकम हो जिसको नौकरी के साथ भी हम कैरी करें और वो वक्त आने पर हमारे लिए बहुत मदद करें बहुत सारे लोग हम मेंसे पता ही क्या गरते हैं लाइफ के अंदर जब ऐसी कुछ चैलेंजिस आत अब हालों के सामने सरेंडर कर देती है ओव समझाता कर लेते हो जोग जाते ऊट जाते हो अपरशन में चलप आप डिपरेशन से या किस डिरेक्शन में ले कर जाते हैं?